तो भाई लोग कैसे हो तो स्वागत है आप सभी का एक और ब्रैंड न्यूव वीडियो में और जैसे कि आप सब लोग जानते हैं MAU12 एक बहुत ही बहतरीन OS है और सभी को बहुत ज्यादा पसंद भी आया है और अपने किसी भी फोन के अंदर आप इन फीचर्स को यूज़ कर पाएंगे तो आप इस वीडियो को पूला लास्टक देखिएगा चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करना तो बिलकूर भी मत भूलेगा और टेलिग्राम पर जॉइन नहीं किया है तो यहाँ पर आप इमेज देख रहे हैं आप मुझे सर्च भी कर सकते हैं लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शिन में मिल जाएगा वहां मैं सारे अपडेट्स आपको पहले दे देता हूं तो हम बात करें थे अपने फोन के प्लेश्टोर एप के अंदर जाना है यहाँ पर जाने के बाद आपको MI Control Center को सर्च कर लेना है और यह दोस्तो अब प्लेश्टोर पे पहले नहीं था अब आ चुका है काफी सारे लोग प्लेश्टोर की अप्लिकेशन को ओफिशल मानते हैं उसके बाद दूसरो आप जब इसे on कर ले तो आपको कुछ settings को apply करना है जैसे कि आपको layout के अंदर जाना है layout के अंदर जाने के बाद यहाँ पर scroll करने के बाद आपको option मिलता है show power menu button दूसरा आपको यहाँ पर क्या करने की show network speed meter और भी कुछ चाहें तो वो आप इसमें enable कर सकते हैं इनका फायदा क्या होगा कि अगर आप दूसरो यहाँ पर control center को देखते हैं तो आपको power button का option दिखेगा उस पर click किजए click करने के बाद देखें आपको यहाँ पर power button के सारे option देखने को मिल रहा है मतलब बटन दबाने की जरूरती नहीं है सिर्फ आपको control center को लाना है उसके बाद आप यहाँ से इन सभी power button menu को enable करवा सकते हैं तो यह आपका काम बहुत ही असान कर देता है अगेन आप दूसरो इसी application को खोड़ लीजे और कुछ और settings को apply कर लीजे अगर आप चाहें तो दोस्तों इसके अंदर colors वगेरा को भी change कर सकते हैं dark theme चाहिए तो dark theme अलाव करवा सकते हैं कोई भी color आपको change करना है वो आप apply कर पाएंगे और कुछ भी settings आप यहाँ पर change कर सकते हैं तो उसके बाद दोस्तों आपके phone के अंदर control center तो भई आजुका है जिसके अंदर आपको एक तरफ notification वाला section मिलता है दूसी तरफ control center जो की पूरा customize और पहले से बहुत ज्यादा बहतर आपको मिलता है फिर आपको theme store के अंदर जाना और यहाँ पर जाने के बाद दोस्तों आपको एक theme सर्च करने है जिसका नाम है global version 12 theme का नाम और इस application की details आपको description में मिल जाएंगी check out कर लीजें वहाँ पर जा करके उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे अपने phone का look तो आपको कुछ इस तरह का मिलेगा और आप यहाँ पर फोन का look देख सकते हैं आपको एक animated widget या फिर clock style animated मिलता है और अगर आप wallpaper की बात करें या फिर icon packs की बात करें तो देखें आपको बहुत ही बड़े look मिलने वाला है मतलब जो छोटी मोटी कमी थी उसको यह theme पूरा कर देगी और यहाँ पर आपकी जो phone का look है वो बहुत ही बैतरी मिलेगा चाहे वो आपके phone का कुछ भी features हो देख सकते हैं पूरी तरह से complete phone change हो चुका है और इसके अंदर दोस्तों आपको जो phone है वो पूरी तरह से M812 के अंदर बदल जाता है और आपको जो look है वो भी काफी बैतरी मिलता है अगर बात करें दोस्तों इसके lock screen की तो उसमें भी आपको एक control center extra मिलता है तो दोस्तों आपको मैं एक चीज बता दूँ कि आपको control center तो मिलता ही है और काफी सारे लोगों के phone में इसकी problem भी आती है तो आपको क्या करना है दिखिए आप recent application पैनल के अंदर जाए और वहाँ पर जाने के बाद इसी control center पर एक बाद long press कीजे और उसके बाद ये lock वाला option इस पर click कर दीजे फिर आप इसको यहां से हटा भी देंगे तो उसके बाद कोई problem नहीं होगी जितना भी clear कर दीजे ये continue work करेगा और आपको कोई problem नहीं होने वाली है तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like share करना मत बूलेगा मैं मिलता हूँ फिर आपसे नेक्स वीडियो में तब तक लिए thanks for watching